नमस्कार, मैं हूं सर्वप्रिया सांगवान और मेरे साथ हैं रेहान फ़ज़ल और हम एक और फिल्म के साथ अब आपके सामने हाजिर हैं। दोस्तों, भारतीय सिनेमा के महानतम कलाकार दिलीप कुमार ने अपने जीवन में बहुत कम फिल्में की। वो हमेशा क्वालिटी वर्क में ज़्यादा भरोसा करते थे और वो सोचते थे कि एक एक्टर को अपने को बहुत धीरे धीरे खर्च करना चाहिए, तो उन्होंने बहुत कम फिल्में की और इतनी कम फिल्में भी की, लेकिन वो सभी इतनी क्वालिटी वाइज इतनी बढ़िया थी। तो उन्हीं में से एक फिल्म के बारे में हम आज बात करने वाले हैं, गंगा जमुना। अ, तो रेहान साहब शुरू करेंगे कि ये गंगा जमुना की जब बात, मतलब दिलीप कुमार की जब बात होती है तो गंगा जमुना के बिना क्यों नहीं हो सकती, क्यों इतनी महान फिल्म है ये?
देखिए, ये पहली फिल्म थी दिलीप कुमार के करियर की जिसको उन्होंने लिखा भी था, मतलब स्क्रिप्ट किया था, प्रोड्यूस किया था और एक्टिंग तो खैर की ही थी, और ज़बरदस्त एक्टिंग जिसे कहते हैं कि सुपर्ब एक्टिंग, और इसको कहा जाता है एक तरह से टेक्स्ट बुक, यानी अभिनय का टेक्स्ट बुक, ये संज्ञा इस फिल्म को दी गई है।
वाह।
और जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी तो फिल्म जगत के तमाम जितने भी ल्यूमिनरीज थे उनको बुलाया गया था और सब ने एक स्वर से सबके मुंह से निकला था, वाह क्या फिल्म है। और इसको क्लासिक फिल्म का दर्जा पहले शो से ही मिल गया था।
हम्म।
जिसने देखा कहा कि इससे ज़्यादा क्लासिक फिल्म बन नहीं सकती। और Dilip Karlovy film festival Czechoslovakia में हुआ करता था और उसमें दिलीप कुमार को ऑनररी डिप्लोमा मिला था इस फिल्म में अभिनय के लिए। और बॉस्टन फिल्म फेस्टिवल जो कि उन्नीस में हुआ था, वहाँ सिल्वर बोल दिया गया था इस फिल्म को। और गोल्डन जुबली इस फिल्म ने मनाई थी। और जिसे कहा जाता है कि भारतीय फिल्म बल्कि हिंदी फिल्म की ऑल टाइम ग्रेट्स में इसकी गिनती होती है।
वाह। लेकिन मैंने सुना है कि ये जो फिल्म में कम से कम सेंसर बोर्ड ने 250 कट करने को कहा था, लेकिन उसके बाद फिर जो तब के प्रधानमंत्री नेहरू थे उन्होंने इसमें इंटरफेरेंस किया कि नहीं ये नहीं, तब जाके रिलीज हो पाई फिल्म।
बिल्कुल बिल्कुल सही आप कह रही हैं। और दिलीप कुमार का इतना ख़राब एक्सपीरियंस था कि उन्होंने तोबा कर ली थी कि अब वो कभी फिल्म प्रोड्यूस नहीं करेंगे। बीवी केसकर हुआ करते थे सूचना और प्रसारण मंत्री उस ज़माने में भारत के, और जब सेंसर बोर्ड उनके अंडर था और जब फिल्म सेंसर बोर्ड को दिखाई गई तो उसने इसमें 250 कट्स की सिफारिश की और उनका कहना था कि बहुत इसमें ऑब्सेनिटी है, बहुत वायलेंस है, इस फिल्म में। और दिलीप कुमार ने अपना केस प्लीड किया उनके सामने और 120 पेज का रिजॉइंडर उन्होंने पॉइंट बाय पॉइंट बनाकर भेजा, लेकिन सेंसर बोर्ड ने उसको देखना भी गवारा नहीं किया, मतलब उन्होंने उस पर नज़र ही नहीं दौड़ाई। और उनको ख़ासतौर से आपत्ति थी आखिरी सीन पे, डेथ सीन जो था, और उसमें दिलीप कुमार हे राम कहते हैं, ये शब्द गांधी जी ने इस्तेमाल किए थे जब नाथूराम गोडसे ने उनको गोली मारी थी।
इस्तेमाल किए थे।
तो सेंसर बोर्ड का कहना था कि एक डाकू को इस तरह के शब्द नहीं कहने चाहिए।
हम्म।
तो जब सारे रास्ते बंद हो गए इस फिल्म की रिलीज के, तब दिलीप कुमार ने कहा कि भाई मुझे अब प्रधानमंत्री से मिलना चाहिए। तो इंदिरा गांधी उनकी बेटी थी जवाहरलाल नेहरू की, उन्होंने पंद्रह मिनट की एक मीटिंग फिक्स कराई दिलीप कुमार और जवाहरलाल नेहरू की। और दिलीप कुमार ने न सिर्फ अपनी व्यथा बताई बल्कि सेंसर बोर्ड का तब तक का रवैया जो बाकी फिल्मों के साथ था उसका भी कच्चा चिट्ठा खोला। उन्होंने कहा कि साहब ये अपने अलावा कोई भी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, जो भी इनके खिलाफ बात होती है उसको ये सुनते ही नहीं है।
हम्म।
तब नेहरू ने हस्तक्षेप किया और नेहरू के हस्तक्षेप के बाद ये फिल्म पास की गई। और थोड़े दिनों के बाद केसकर जो कि मंत्री थे उनको उनसे ये मंत्रालय ले लिया गया और एक तरह से उनके राजनीतिक जीवन का अंत हो गया। लेकिन केसकर बहुत कंट्रोवर्शियल व्यक्तित्व रहे हैं, लेकिन उनकी तारीफ भी हुई है। उनकी तारीफ ये हुई कि उन्होंने ही क्लासिकल संगीत को जन जन तक पहुंचाया और आकाशवाणी पर उन्होंने ख़ास कार्यक्रम की शुरुआत करवाई थी, संगीत का अखिल भारतीय कार्यक्रम, जिसमें कि तमाम जितने भी शास्त्रीय संगीत के धुरंधर लोग थे उनके उनको गवाया गया या उनको बजाया गया। लेकिन ये वही शख्स थे जिन्होंने आकाशवाणी पर फिल्म संगीत को बैन कर दिया था, क्रिकेट कमेंट्री इन्होंने बैन कर दी थी। उसका नतीजा ये हुआ कि रेडियो सेलोन बहुत पॉपुलर हो गया क्योंकि वहाँ उस फिल्म संगीत बजाया जाता था। आकाशवाणी पे आप कल्पना करें कि फिल्म संगीत नहीं बज रहा है।
हम्म।
खैर, केसकर के जाने के बाद फिर फिल्म संगीत की वापसी हुई ऑल इंडिया रेडियो पर और आ, क्रिकेट कमेंट्री भी दोबारा से सुनाई जाने लगी।
चलिए, बहुत भला हुआ जनता का।
तो ये कहानी है।
<laughs> लेकिन एक ये भी कहा मैं थोड़ा शायद हो सकता है दर्शकों ने नहीं देखी हो फिल्म, और लेकिन हमने मदर इंडिया के बारे में बात की थी अपने दर्शकों के साथ, और कहा जाता है कि जो मदर इंडिया का के जवाब में ये एक फिल्म बनी थी गंगा जमुना, तो थोड़ा सा उस फिल्म के बारे में बताइएगा।
जी जी, उसकी एक कहानी है कि दिलीप कुमार चाहते थे कि उनके भाई जो हैं उनको महबूब खां वो वाला रोल दें जो उन्होंने अल्टीमेटली राजेंद्र कुमार को दिया था मदर इंडिया फिल्म में। और नासिर उनके भाई का नाम था, वो पाकिस्तान में अभिनय करके आए थे और वहाँ वो बहुत ज़्यादा चले नहीं थे और भारतीय हिंदी फिल्म उद्योग में अपने पैर जमाने की कोशिश कर रहे थे। तो महबूब खान ने बिल्कुल आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया ये आइडिया और इसकी वजह से दोनों के संबंधों में बहुत खटास हो गई महबूब और दिलीप कुमार के। और दिलीप कुमार के बायोग्राफर हैं त्रिनेत्रा और अंशुला वाजपेयी, वो कहते हैं कि दिलीप कुमार ने उन्हें खुद बताया था कि उनको इस फिल्म का जो इंस्पिरेशन है, जो इन्होंने फिल्म बनाई गंगा जमुना, ये ओल्ड वेलिस बेरी वेस्टर्न थी एक पिक्चर, उससे उनको ये इंस्पिरेशन मिली थी।
अ, गंगा जमुना।
और इस पिक्चर में क्लाइमेक्स में पिता अपने बेटे को गोली से उड़ा देता है, तो यहाँ पिता बेटे को बदला को की जगह इन्होंने दो भाइयों को दिखाया। एक भाई पुलिस इंस्पेक्टर है, वो एक अच्छा इंसान है, और एक भाई डाकू है, वो बुरा इंसान है। और इस तरह की चर्चा थी, ग्रेप वाइन थी कि ये गंगा जमुना एक तरह से दिलीप कुमार का जवाब था महबूब खां को कि अब जब आप मदर इंडिया बना सकते हैं तो मैं गंगा जमुना बना सकता हूँ। और उनके भाई को नहीं लिया गया था इस फिल्म में, उससे तो दिलीप कुमार चिढ़े हुए थे।
<laughs> तो अ, ये जो इस फ़िल्म के फाइनेंसर थे शापूरजी मिस्त्री, मैंने सुना है कि दिलीप कुमार साहब को उन्होंने ब्लैंक चेक ऑफ़र किया था ये फ़िल्म करने के लिए।
जी, शापूर जी मिस्त्री बहुत बड़े कंस्ट्रक्शन बिजनेस था उनका, बहुत नाम था उस ज़माने में, और उन्होंने फाइनेंस की थी ये फिल्म गंगा जमुना। और आपने बिल्कुल सही कहा, उन्होंने दिलीप कुमार को दो चेक बुक्स दी थी और एक चेक बुक थी कि प्रोडक्शन से जुड़े खर्चों के लिए और दूसरी आपका जो पारिश्रमिक है उसके लिए।
हुँ। हुँ। हुँ।
उन्होंने कहा कि दोनों चेक बुक्स में अमाउंट की जगह खाली है, सब पर मैंने दस्तखत किए हुए हैं और जब जब भी आपको ज़रूरत पड़े उस पर आप पैसे आप पैसे भरिए और उसमें से पैसे निकाल लीजिए।
इतना भरोसा?
और जब फिल्म रिलीज़ हुई और बहुत बड़ी हिट हो गई फिल्म, सुपर हिट हो गई, तो दिलीप कुमार वापस गए शापूर जी के पास, मिस्त्री के पास, और उन्होंने दोनों चेक बुक्स उन्हें वापस लौटाई। उन्होंने सिर्फ पहली चेकबुक के कुछ चेक्स का इस्तेमाल किया था जो कि प्रोडक्शन से रिलेटेड, और अपना जो पारिश्रमिक वाला चेकबुक था उसको उन्होंने छुआ तक नहीं था।
प्रोडक्शन के लिए।
तो शापूर जी इतने ज़्यादा इमोशनल हो गए, उनकी आंखों से आंसू निकलने लगे और उन्होंने दिलीप कुमार को गले लगा लिया।
हुँ।
तो ये कहानी है, ये बिल्कुल सही कहानी है, आपने सही बताया इसके बारे में।
हुँ, हुँ। तो अ, जो उनके आपने उनके भाई का भी ज़िक्र किया दिलीप कुमार के भाई का, नासिर का, तो नासिर नहीं चाहते थे ये कि दिलीप कुमार ये फ़िल्म करें।
ये एक तरह से उनकी कमबैक फिल्म थी, नासिर के लिए ही वो फिल्म बना रहे थे। और दिलीप कुमार ने जब शापूर जी को ये स्टोरी सुनाई थी जो उनके फाइनेंसर थे, तो वो उनको कोई शक नहीं था। उन्होंने कहा था कि इस फिल्म के हिट होने में कोई संदेह नहीं। लेकिन उनके भाई जो थे उनका कहना था कि ये जो आइडिया है डाकू की भूमिका निभाने का, ये अच्छा आइडिया नहीं है और जो भारत के दर्शक हैं वो इस बात को पसंद नहीं करेंगे कि ज़मींदार के ख़िलाफ़ बदला लेने के लिए दिलीप कुमार डाकू बन गए या उन्होंने डाकुओं की संगत का सहारा लिया।
हम्म।
लेकिन दिलीप कुमार अड़े रहे, उन्होंने अपनी स्क्रिप्ट में कोई बदलाव नहीं किया और इतिहास बताता है कि जब पिक्चर रिलीज हुई तो दर्शकों ने इसको बुरी तरह से सराहा। बहुत
उसके बाद तो फिर कई फिल्में आ गई जहाँ पे बदला लेने के लिए <laughs> डाकू बन गए। खैर अ, लेकिन गंगा जमुना का जो निर्देशन नितिन बोस ने नहीं, खुद दिलीप कुमार ने किया, ये इस बात में कितनी सच्चाई है? वो खुद भी निर्देशक थे आ- आमिर खान की तरह।
देखिए देखिए <laughs> देखिए उसके क्रेडिट्स में तो नितिन बोस का नाम दिया जाता है, निर्देशन में नितिन बोस का नाम आता है और इससे पहले वो दिलीप कुमार को मिलन और दीदार दो फिल्मों में डायरेक्ट कर चुके थे और इस तरह की अफवाहें थीं कि इस फिल्म का डायरेक्शन नितिन ने नहीं बल्कि दिलीप कुमार ने किया।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
लेकिन नितिन बोस ने इसका बहुत ज़बरदस्त खंडन किया था और उन्होंने कहा था कि दिलीप कुमार बहुत अनुशासित अभिनेता हैं और बहुत गर्मजोश इंसान हैं और जबकि जब अगले दिन की शूटिंग के बारे में हम लोग पहले से ही तैयारी कर लेते थे, रात में ही प्लान बन जाता था कि अगले दिन किस तरह से शूट होगा। लेकिन एक कहानी है इसके पीछे कि शूटिंग हो रही थी और डाकुओं और पुलिस के बीच मुठभेड़ का एक सीन फिल्माया जाना था और उसमें एक जूनियर आर्टिस्ट थे, वो बंदूक चला रहे थे और निशाना लेते समय अपनी गलत आंख दबा रहे थे।
ओके।
तो जो असिस्टेंट डायरेक्टर नितिन बोस के थे उनका नाम था जावेद हुसैन।
हम्म।
तो जावेद हुसैन उनके पास गए, बहुत नाराज़ हो गए उनसे और उन्होंने बंदूक की नाल पकड़ के उनको बताने की कोशिश की, ये नहीं ये वाली आंख <laughs> दबाओ। और तभी वो जो जूनियर आर्टिस्ट थे उनका हाथ ट्रिगर पर था और वो गलती से घोड़ा दब गया और वो गोली चली और गोली जावेद हुसैन के सीने को पार करती हुई निकल गई और वो उसी समय उनका देहांत हो गया।
हाँ। अरे बाप रे।
तो ये घटना घटी सेट पर और इसका नितिन बोस पर इतना बुरा असर पड़ा कि वो इस हालत में नहीं रहे कि वो फिल्म के आगे वाले हिस्से को शूट कर पाएं।
ओ बाप रे।
मानसिक स्थिति उनकी ऐसी कि उनकी उनके सामने ये घटना हुई थी और बहुत शॉकिंग घटना थी और शायद भारतीय फिल्म इतिहास में इस तरह की घटना पहले न कभी हुई है ना अब तक हुई है इस तरह की घटना।
शॉकिंग, सीरियसली। हम्म। हम्म।
तो तब नितिन बोस ने दिलीप कुमार से कहा कि भाई मैं इस हालत में नहीं हूं कि फिल्म को शूट कर पाऊं, अब तुम संभालो। तो दिलीप कुमार ने फिल्म के कुछ हिस्से उनके नेतृत्व में, मतलब उनके निर्देशन में शूट किए गए थे।
हम्म। हम्म।
तब ये अफवाह उड़ी कि नहीं साहब, नितिन बोस नहीं, दिलीप कुमार हैं असली डायरेक्टर इसके।
जी।
तो ये है।
अरे मतलब बड़ा सही में बहुत शॉकिंग होता है ऐसा।
<laughs>
लेकिन अ, एक और चीज़ है कि इस फिल्म के डायलॉग्स की भी बहुत चर्चा थी। सारे डायलॉग्स पूरबिया भाषा में लिखे गए हैं, बोली में, और यहाँ तक कि गाने भी, नैन लड़ जई है तो मनवा मा कसक कसक होइबे करी, तो बहुत ही, और आप आप दो हंसों का जोड़ा, और एक और गाना शायद आप लोगों को, वो पुरबिया में नहीं है लेकिन वो गाना है अ, इंसाफ की इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के, जो आज तक भी बहुत पॉपुलर है, आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा।
क्या बात है, दो हंसों का जोड़ा, ब, बच मन्ना डे का,
लेकिन जो गाना मैंने पहले गुनगुनाया उसको ज़रूर यूट्यूब पे अभी अभी जाके देखिएगा, मतलब हमारे शो के बाद, जो उन्होंने दिलीप कुमार ने जो डांस किया है उस फिल्म में, और जो I think वो उस गाने में मतलब टॉप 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 डांस था, वो बहुत ही अच्छी।
क्या कहने, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं पूरी तरह से आपसे सहमत। नौशाद ने सजेस्ट किया था दिलीप कुमार को कि भाई सारे डायलॉग इस फिल्म में पुरबिया में बोले जाने चाहिए, और दिलीप तुरंत राज़ी हो गए थे।
हम्म।
और इस भाषा के नुआंसेस को समझने के लिए उन्होंने उत्तर प्रदेश और बिहार का दौरा किया था ताकि वो आ, समझ सकें कि बोली किस तरह से बोली जाती है। असल में इसके पीछे एक कहानी है। उनके एक बिहारी माली हुआ करते थे दिलीप कुमार के। देवलाली एक जगह थी जहाँ दिलीप कुमार रहते थे, और वहाँ पर आ, ये माली और को देखते थे अपनी पत्नी से बातें करते हुए, और तब से इनके साइके में ये भाषा एक तरह से घुसी हुई थी। और वो लिखते हैं अपनी आत्मकथा में कि मुझे तब तक ये नहीं पता था कि ये बोली उत्तर प्रदेश में बोली जाती है या बिहार में, और लेकिन इमोशंस को एक तरह से पोर्ट्रे करने के इसका जो पोटेंशियल था, इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे कि इस भाषा में आप अपनी भावनाओं को बहुत अच्छे से पोर्ट्रे कर सकते हैं। और दिलीप कुमार कहते हैं कि उनको बहुत दिलचस्प लगता था जब माली और उसकी बीबी इस भाषा में लड़ते थे, फिर वो मनाते थे और फिर मन भी जाते थे। और जब दिलीप कुमार ने ये अपना इरादा बताया अपने दोस्त को, तो कई लोग थे, जैसे महबूब खां थे, आसिफ थे, इन लोगों ने सिरे से रिजेक्ट कर दिया। बोले सुसाइडल होगा कि अगर आप हिंदी के या हिंदुस्तानी के बजाय ये पुरबिया भाषा का इस्तेमाल करें। लेकिन उनके कुछ दूसरे दोस्त थे, जैसे बिमल रॉय थे, हितेन चौधरी थे, नौशाद जो कि लखनऊ से आते थे, वजाहत मिर्जा मिर्ज़ा जो सीतापुर के रहने वाले थे, उन्होंने सपोर्ट किया। उन्होंने कहा नहीं साहब ये आइडिया अच्छा है, आप पुरबिया भाषा इसमें बोलें। और उसमें एक चरित्र अभिनेता थे कन्हैया लाल, आपने नाम सुना होगा, बहुत अच्छा अभिनय उन्होंने
हाँ। अरे मदर इंडिया में भी थे वो, लेकिन इसमें वो थोड़ा सा लास्ट में उन्होंने पॉजिटिव <laughs> दिखाया इसे।
जी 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 तो वो बनारस के रहने वाले थे और उन्होंने एक तरह से डिमॉन्स्ट्रेट किया, लोगों को बताया कि इस तरह से पुरबिया बोली जानी चाहिए।
हाँ। हाँ, हाँ। राइट।
एक और कवि थे राममूर्ति चतुर्वेदी, उन्होंने बाकायदा ट्रेन किया सभी इस कलाकारों को इसमें भाग लेने के लिए।
हम्म।
और वैजयंती माला अभिनेत्री थी, दक्षिण भारत से आती थी। उनके बारे में तो मशहूर था कि वो अपने सारे डायलॉग रोमन में लिखती थी क्योंकि उनको हिंदी नहीं आती थी।
अच्छा।
और लेकिन उन्होंने भी क्या कहते हैं फ्लॉलेस पूर्वी बोली है और जो धन्नों का रोल है उसको एक तरह से उन्होंने अमर कर दिया है।
गजब। फ्लॉलेस पूरबिया बोली है।
और दिलीप कुमार का परफेक्शन के लिए इतना ज़बरदस्त ऑब्सेशन था कि वो वैजयंती माला के डायलॉग्स भी अपनी आवाज़ में टेप रिकॉर्डर पर रिकॉर्ड करके उनको देते थे। मतलब वैजयंती माला के डायलॉग दिलीप कुमार की आवाज़ में, ताकि आप इसे सुने और उसके हिसाब से जो अपने फेशियल एक्सप्रेशन है वो देने की कोशिश करें और एक एक शब्द को मास्टर करें।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से वैजयंत और उनको पता था कि दक्षिण भारतीय होने के नाते उनके लिए बहुत मुश्किल होगा ये भाषा बोलना, लेकिन आप इसमें कोई संदेह नहीं, आप भी मानेंगे कि एक एक शब्द को वैजयंती माला ने बहुत ही परफेक्शन के साथ बोला है और उसी हिसाब से एक्सप्रेशन भी दिए।
बिल्कुल। बहुत सुंदर थे। बल्कि मैं हाँ।
ये बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये भाषा से दूर दूर का वास्ता वास्ता नहीं है वैजयंती माला का।
उनका कोई नाता नहीं है। हाँ, हाँ, हाँ।
और अमिताभ बच्चन ने एक इंटरव्यू दिया था और उन्होंने कहा था कि एज ए स्टूडेंट उन्होंने इस फिल्म को गंगा जमुना को कई बार देखा, सिर्फ ये देखने के लिए कि एक पठान, ए नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर का रहने वाला पठान किस तरह उत्तर प्रदेश में रहने वाले एक ग्रामीण व्यक्ति का रोल प्ले करता है और उसकी लैंग्वेज को कितने कमांड के साथ बोलता है बोलता है।
स्टडी किया है। हम्म। हम्म। अडेप्ट करते हैं, बिल्कुल।
तो अमिताभ बच्चन ने कई बार इस फिल्म को देखा। तो ये
हाँ, आ, मैं दर्शकों को कहूँगी आप भी देखिए, क्योंकि यूट्यूब पर एक पूरी फिल्म मौजूद है। और मैं जैसे वैजयंती माला का आपने बोला, उन्होंने इतनी फ्लॉलेस सच में पूरबिया बोली है, जहाँ वो लास्ट में भी बोलती हैं कि अपने देवर से बात करते हैं जो पुलिस अफसर है, और उनसे कहते हैं कि बहुत हिसाब किए हो भैया, भाभी के हाथ में कड़ा कड़े नहीं पहनाए लेकिन भैया के हाथ में हथकड़ी पहना दिए हो।
हथकड़ी, यार क्या बात।
बहुत ही सुंदर तरीके से। और ये दिखाता है, मेरे को लगता है हमारे शो को जो आप इतनी बढ़िया इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं उसको आज के डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स और एक्टर्स को ज़रूर देखना चाहिए कि पहले कितने परफेक्शन से लोग उसको अडेप्ट कर रहे थे और काम कर रहे थे।
तो दिलीप कुमार और वैजयंती माला की एक्टिंग के बारे में तो आपने बताया कि सही में वो तो लेकिन उस उनके साथ-साथ और भी बहुत सारे कलाकार थे जो बहुत बढ़िया एक्टिंग थी।
देखिए, जितने जितने भी कलाकार थे सबने अपने जीवन का सर्वश्रेष्ठ परफॉर्मेंस दिया इस फिल्म में।
हुँ।
ज़मींदारनी के रोल में प्रवीण पॉल थी, पुलिस सुपरिंटेंडेंट का रोल नासिर हुसैन ने किया था, माँ का रोल लीला चिटनीस ने किया था और हरिराम का कन्हैया लाल ने किया था और ये सब बेहतरीन। लेकिन जिनके लिए फिल्म बनाई गई थी नासिर खां, जो जिनको जमुना का रोल करने के लिए दिया गया था, वो उतना अच्छा नहीं कर पाए जितना उनसे उम्मीद थी।
हुँ। जी। जी, ये ये तो बात है।
और इस फिल्म में इस फिल्म में कबड्डी का एक सीन है, उसकी बहुत तारीफ़ होती है, बहुत चर्चा होती है और उसका एक डायलॉग है, धन्नो कहती हैं कि वो एक तरह से इंस्पायर कर रही हैं दिलीप कुमार को कि भाई अपना सब कुछ लगा दो इसको जीतने के लिए।
हुँ।
तो वो कहती हैं मैं तो कहूँ इस बार भी टनकपुर वाले जीतेंगे, मतलब उसमें वो कहती हैं देखो ना कैसे ना कैसे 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 गबरू जवान आए हैं <laughs> मतलब।
वही चिढ़ाती है, हाँ। हाँ, जी।
और फिर दिलीप कुमार कहते हैं तो जा बेशरम पकड़ ले उनका हाथ। <laughs> तो आ, लेकिन आ, गंगा की जीत होती है इस कबड्डी में, गंगा और एक कबड्डी के मैच में, और सारा गांव खुशी से पागल हो जाता है और दिलीप कुमार बिल्कुल हतप्रभ देखते हैं कि धन्नो खुशी में नाच रही हैं।
जी। जी।
तो ये इस फिल्म की खूबसूरती थी।
सच में बहुत खूबसूरत फ़िल्म है लेकिन अ, एक इसके क्लाइमेक्स शॉट मतलब जो स सीन है उसकी भी बहुत चर्चा है, उसके बारे में भी बात करें।
देखिए, क्लाइमेक्स में गंगा को गोली लगती है जो कि उसके भाई ने ने ही उनको शूट किया है, जो कि पुलिस इंस्पेक्टर हैं, और वो किसी तरह अपने घर पहुंचते हैं घायल अवस्था में और अपने भाई की बाहों में गिरते हैं और उनका डायलॉग है मुन्ना घर आ गया है।
जी। हुँ।
उसमें बहुत ही मार्मिक ढंग से उन्होंने कहा है और उनके आखिरी शब्द होते हैं हे राम। और ये जो आखिरी शॉट था ये शाम को फिल्माया जा रहा था और दिलीप कुमार ने जो कैमरामैन होते थे बाबा साहेब, उनको कहा कि सारी शॉट की पूरी तैयारी आप कर लीजिए क्योंकि इसका ना तो कोई रिहर्सल होगा और ना ही इसको रीटेक होगा इसका, मतलब एक बार में इस शॉट को शूट किया जाना है। और दिलीप कुमार लिखते हैं कि इसमें इफेक्ट लाने के लिए वो जो स्टूडियो का प्रांगण था उन्होंने उसका चक्कर लगाया दिलीप कुमार ने, और पहले जॉग करते हुए और फिर दौड़ते हुए, और मतलब और जब पूरी तरह से उनकी सांस उखड़ गई और उन्हें लगने लगा कि अब वो बस गिरने वाले हैं, तब वो सेट पर घुसे और वहाँ कैमरा पर्सन तैयार थे, उन्होंने उसको शूट करना शुरू किया उस उसको, और बहुत ही गजब का सीन दिया। लेकिन इतना अच्छा परफॉर्मेंस देने के बाद, जो कि हम पिछले कई बार <laughs> कई कड़ियों में बताते रहे हैं कि फिल्म फेयर ने इस अभिनय प्रदर्शन को फिल्म फेयर के लायक, बेस्ट अभिनय के लायक नहीं समझा।
नहीं नहीं।
उस साल का सर्वश्रेष्ठ अभिनय का पुरस्कार राज कपूर को दिया गया, जिस देश में गंगा बहती है उस फिल्म के लिए।
कौन से फ़िल्म के लिए?
और देखिए, विडंबना देखिए कि स्टेज पर वो पुरस्कार दिलीप कुमार ने राज कपूर को <laughs> अपने हाथों से दिया। तो और लेकिन इसका एक ब्राइट पक्ष भी है कि दिल वैजयंती माला को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला इसके लिए, और बेहतरीन रोल उन्होंने किया।
नहीं, वो बिल्कुल। मिलना ही चाहिए था।
दिलीप कुमार को नहीं मिला, लेकिन देश की जनता ने जनता ने उनको पुरस्कार दिया।
दिलीप कुमार, सही बात।
लोग अभी भी अभी भी इस फिल्म को उनके फिल्म करियर के सर्वश्रेष्ठ अभिनय के तौर पर याद किया जाता है।
दिलीप कुमार तो और सही बात है, दिलीप कुमार ने अपना जो मकाम हासिल किया है, आज के जितने बड़े बड़े एक्टर्स हैं, चाहे वो उन्हें एक स्टडी की तरह देखते हैं, वो उनके लिए एक किताब है जो वो पढ़ते हैं एक्टिंग के लिए। तो और एक कॉमन है वो सर और मेरे दोनों के फेवरेट है दिलीप कुमार <laughs> तो हमारे लिए तो बिल्कुल स्पेशल है ही। तो अगले फिर से किसी हफ्ते फिर से एक और फिल्म के साथ हम आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।